तो फ़िलहाल मैं इसमें से क्या करता हूँ कि बूट के पास से रजिस्टर निकाल के लगा देता हूँ, क्योंकि बूट में हमेशा एल वी आर रजिस्टर ही लगा होता है, टू ओम का रजिस्टर है, तो मैं इसे लगाने वाला हूँ। ठीक है, देखिए मैंने इस रजिस्टर को यहाँ से निकाल लिया है और ये रजिस्टर मैं अभी इस बोर्ड में क्या करने वाला हूँ, लगाने वाला हूँ, जो हमारा फॉल्टी बोर्ड है। अभी देखिए मैंने इस रजिस्टर को चेंज कर दिया है। Hi dear friends, Multitech institute में आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि आप जानते हैं, आज हम अपने लैपटॉप के लैब में, तो देखिए आज हमारे पास एक बोर्ड है और ये है आपका डेल का मदरबोर्ड है हमारे पास, और ये आई फाइव एट जनरेशन का मदरबोर्ड है और ये है हमारा डेड कंडीशन में। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इस तरीके का अगर बोर्ड हमारे पास डेड कंडीशन में आता है तो इस बोर्ड को आप किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। तो ये एक तरीका का, जैसे कि मैं बात करूँ फॉल्ट, तो मुझे एक्चुअल में इसका पता है क्योंकि मैंने इस फॉल्ट को रिजॉल्व भी कर दिया है। तो मैं आप लोगों को इस वीडियोस में बताऊंगा कि किस चीज़ का इसमें फॉल्ट था, यानी एक तरीके का बात करें तो Case Study का वीडियो है। तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इस बोर्ड को रिपेयर कर सकते हैं, या आपके पास भी कोई ऐसा बोर्ड आता है तो आप कैसे पता करें कि इस चीज़ का फॉल्ट है या नहीं है। तो वो सारे चीज़ों के बारे में आज मैं बात करूंगा इस बोर्ड के अंदर, क्योंकि ये जो बोर्ड है कई जगह से मेरे पास रिजेक्टेड आया था, जो कि फॉल्ट जो है जो था बिल्कुल माइनर फॉल्ट था, बिल्कुल छोटा सा फॉल्ट था, जिसे हमने इसमें रिजॉल्व किया और बहुत ही छोटा सा, लेकिन 90% लोग, अगर मैं बात करूँ 90% नहीं है, लेकिन जो लोग अच्छे से काम करते हैं उनको तो पता होगा कि इस चीज़ों को किस तरीके से रिपेयर करता है। और क्योंकि ये जो इसमें छोटा सा एक फॉल्ट था जो हमने रिजॉल्व किया, और वो चीज़ें मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि ऐसा क्या फॉल्ट था और जिस वजह से ये प्रॉब्लम आ रही थी। तो चलिए बोर्ड पे और दिखाता हूँ। और मैं फ़िलहाल बता दूँ आपको कि इसके अलावा अगर आपको कोई भी कोर्स करना है, जैसे कि हमारे पास जो है, अगर आपको laptop repairing का कोर्स करना है तो हमारे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो हमारे पास ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही कोर्स अवेलेबल होता है। चलिए फ़िलहाल देखते हैं बोर्ड पे कि किस तरीके से इसको रिपेयर करते हैं, तो वो सारी चीज़ें हम जानते हैं इसमें। तो जैसे कि अब मैं इस बोर्ड में बताने जा रहा हूँ आपको, तो इसमें मेनली इसमें फॉल्ट जो था कि ये जो बोर्ड है ऑन ऑफ स्विच से एक तो ऑन नहीं हो रहा था, और आईओ का जो भी पिन था हमारा वहाँ से भी ये ऑन नहीं हो पा रहा था।
और बोर्ड में जो है तीन पाँच की सप्लाई दोनों बन रहा है और ये बोर्ड जो है हमारा प्रॉपर तरीके से ऑन नहीं हो रहा था, यानी ऑन यानी पूरे डेड कंडीशन में ही था, जो कि इसमें ये सारी चीज़ की प्रॉब्लम थी। तो वो सारी चीज़ें हमने कहाँ से इस फॉल्ट को फाइंड आउट किया, देखिए सबसे पहले इसमें जो दिक्कत था तो वो मैं आपको बता देता हूँ पहले कि देखिए यहाँ पे इसमें फ़ॉल्ट क्या था कि सिंपल तरीके से अगर मैं यहाँ पर देखूँ, ये हमारा डीसी है और क्योंकि मैं इस बोर्ड को रिपेयर कर चुका हूँ तो इसलिए मैं आपको पहले वर्किंग कंडीशन दिखा देता हूँ इसका, क्योंकि ये अभी हमारा ओके कंडीशन में है। ठीक है, ये बोर्ड हमारा डिस्प्ले वगैरह सारा चीज़ें दे रहा है, तो मैं लास्ट में आपको डिस्प्ले भी दिखा दूंगा। और ये देखिए जैसे कि हमने ये पावर लगाया और ये बोर्ड प्रॉपर तरीके से क्या है, बिल्कुल रनिंग कंडीशन में, क्योंकि ये बोर्ड रिपेयर हो चुका है, इसमें अभी कोई फॉल्ट नहीं है क्योंकि मैंने इसको रिपेयर कर लिया। तो बाकी मैं आपको बताता हूँ कि इसमें किस तरीके का फॉल्ट था जिसे हमने रिपेयर किया है। तो इसमें बेसिकली फॉल्ट क्या था, ये मेरे पास आया था बिल्कुल डेड कंडीशन में और ये ऑन नहीं हो रहा था। तो अभी इसमें मैंने किया क्या है, जब इसका स्मार्टिक हमने फाइंड आउट किया तो जैसे कि आप जानते हैं कि आरटीसी जो सेक्शन होता है, मेनली इसका आरटीसी सेक्शन में दिक्कत था। अभी मैं आपको वो फॉल्ट भी दिखाऊंगा कि क्या फॉल्ट था इसमें, वो भी चीज़ें अभी जैसे कि आपने देखा कि अभी हमने इसको ऑन कर दिया, ऑन हो गया। अभी मैं क्या करने वाला हूँ यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे ये जो यहाँ का जो सेक्शन था, मतलब पहले कहीं रिपेयर कराया गया होगा तो उसमें यहाँ पे काम किया होगा। तो कई बार क्या होता है कि ये चीज़ें, एक तो इसका स्मार्टिक फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता नहीं है, तो ये वीना फिक्स पे अवेलेबल था, तो हमने वीना फिक्स का मेरे पास सब्सक्रिप्शन होता है तो मैं उसके ज़रिए ये सारी चीज़ों को देखा, तो फिर हमें पता चला कि इस चीज़ों की दिक्कत है। बाकी अभी मैं फॉल्ट दिखाता हूँ आपको कि पहले इसका फॉल्ट क्या था, वो फॉल्ट मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए मैं यहाँ पे मैंने एक जंपर लगाया है यहाँ पे, वैसे मुझे यहाँ पे एक रजिस्टर लगाना है, तो ये देखिए मैंने इसको यहाँ पे रिमूव कर दिया। बाकी देखिए कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे देखिए जो टेन किलो का रजिस्टर, टेन मेगा ओम का रजिस्टर होता है क्लॉक का, वो भी लगा हुआ है। अभी जो बोर्ड ये ऑन हो रहा था, अभी देखिए ये बोर्ड अभी क्या हो गया, अभी रीडिंग कितना रह रहा है, zero point zero fifteen section ले रहा। अभी क्या है बोर्ड, अब देखिए बोर्ड का जो इसका ऑन ऑफ का जो पिन है वो कौन सा है, तो इसमें स्मैटिक में चलते हैं सबसे पहला। तो स्मैटिक में मैं इस पिन को आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर देखिए इस कनेक्टर का नंबर क्या है, C N five one zero three. देखिए यहाँ पे क्या करता हूँ मैं, कंट्रोल एफ करता हूँ, तो यहाँ से कंट्रोल एफ करने के बाद आपको पता चलेगा कि कंट्रोल एफ किया और यहाँ पे सी कौन, अभी यहाँ पे क्या है five one five one zero three, ठीक, और ये हमने टाइप कर दिया। तो यहाँ पर देखेंगे जो ऑन ऑफ स्विच का जो पॉइंट है, ये टोटल 50 पिन का है और ऑन ऑफ का जो पावर बटन ये आप देख पा रहे हैं कि 44 नंबर है। कितना नंबर है? 44 नंबर है। तो 40 नंबर अगर इसका देखेंगे, एक नंबर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, 44 नंबर यहाँ पर है। तो अभी मैं इस बोर्ड को इस पिन से ऑन करता हूँ, मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पॉइंट पर सेट किया और यहाँ से जब मैं इसे ऑन करता हूँ तो देखेंगे अभी ये कंडीशन, अभी जो मेरे पास आया था वो बोर्ड का ये कंडीशन था जो अभी आप देख पा रहे हो। अभी मैं इसको इतने इस पिन से मैं ऑन करता हूँ, ये पिन क्या हो रहा है, ऑन नहीं हो रहा है। यहाँ से, यहाँ से क्या हो रहा है, बोर्ड ऑन नहीं हो रहा। देख रहे हैं यहाँ पे जो कि 18 के आसपास चला जा रहा है, लेकिन ये बोर्ड क्या हो रहा है, ऑन नहीं हो रहा। ऑन ऑफ स्विच से ये बोर्ड ऑन ही नहीं हो रहा। तो अभी क्या किया, तो जब मैंने इस चीज़ों को देखा, बाकी इसमें एक पिन है, जब मैं ये आईओ चिप जैसे कि देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक आईओ चिप है हमारा, और इस आईओ चिप में क्या था कि जब मैंने इस चीज़ों को देखा तो यहाँ पर भी देखेंगे कि इस पिन से अगर मैं इसको टच करता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे टच करने के बाद ये देखिए कहीं जो इसका ऑन ऑफ का पिन नहीं है, यानी मैं डायरेक्टली आउटपुट वाले पिन से इसको क्या कर रहा था, ऑन कर रहा था, तो ये ऑन नहीं होता। बट लेकिन यहाँ पे जो आरटीसी का है, तो आरटीसी पे जैसे आप फिंगर इस तरीके से टच करेंगे तो ये देखिए बोर्ड ऑन हो गया। फिंगर टच करने से ही क्या हो गया, बोर्ड ऑन हो गया। रीज़न क्या है कि जब मैंने इस देखा तो इस जगह पे क्या हो रखा था कि जो सामने वाले ने रिपेयर किया था, इसका जो आरटीसी सेक्शन का जो कॉन्सेप्ट है, जैसा आप 90% बोर्ड में देखते हैं उसमें से ये थोड़ा अलग है। कैसे अलग है तो अभी देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इस मैटिक में कैसे अलग है। तो यहाँ पे देखेंगे इसका नंबर है X one zero zero one, X one zero zero one. तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जो भी व्यक्ति इसको रिपेयर कर रहे थे तो उसमें क्या हो रहा था कि उन्होंने देखा क्रिस्टल को चेंज किया, राइट, यहाँ पे क्रिस्टल को चेंज किया, लेकिन क्रिस्टल में देख रहे हैं यहाँ पे जो कि R one zero zero eight, R one zero zero eight जो रजिस्टर है, यहाँ पे एक एल वी आर रजिस्टर लगा हुआ है जो कि जीरो ओम का है। कितने ओम का है? जीरो ओम का है। और ऊपर वाला जो रजिस्टर लगा हुआ है टेन मेगा का है। यानी इसमें क्या किया, क्रिस्टल के बीच में एक रजिस्टर लगा दिया जो टेन मेगा का है। अब यहाँ पर जो भी व्यक्ति रिपेयर कर रहे थे वो लोग क्या कर रहे थे कि क्रिस्टल को चेंज कर रहे थे और क्रिस्टल के बगल में जो ये रजिस्टर लगा हुआ था उसमें जा करके क्या कर रहे थे, टेन मेगा का रजिस्टर लगा दे रहे थे। और टेन मेगा का रजिस्टर लगाने के वजह से क्या हो रहा था कि जिस समय वो लगाते होंगे उस समय बोर्ड तो ऑन हो जाता होगा, लेकिन कुछ समय के बाद वो बोर्ड ऑन होना बंद हो जाता है। जैसे कि ऑफ कर दिया तो दोबारा ऑन ही नहीं होता, और ऑन ऑफ स्विच से बोर्ड ऑन ही नहीं हो रहा। तो इस तरीके से बीमारी इसके अंदर आ गया था। तो फिलहाल मैंने इसमें एक जंपर किया था, जंपर करने की वजह से ये बोर्ड हमारा प्रॉपर तरीके से ओके हो गया।
तो फिर इस कंडीशन में मैंने जब इसे देखा तो मैं भी इसे क्रिस्टल को चेंज किया एक बार, लेकिन प्रॉब्लम एज ए टीच रहा। जब मैंने यहाँ पे दो रजिस्टर देखा तो एक्चुअली में मेरे को भी कंफ्यूजन हुआ। जब मैं इसको स्मेटिक में देखा तो इसकी कंसेप्ट थोड़ा अलग था कि क्रिस्टल के एक पॉइंट से एक रजिस्टर लगाया और रजिस्टर के दूसरे पॉइंट से जा कर के उसके बाद आपका क्लॉक बन रहा था। फिर मैंने इसका डीएसओ का इस्तेमाल किया तो डीएसओ के इस्तेमाल करने के बाद हमें एक चीज़ पता चला। जैसे अभी देखिए बोर्ड में हमने इसमें पावर दे रखा है, देखिए इस तरीके से बोर्ड में पावर दिया हुआ है। तो अभी यहाँ से देखिए बोर्ड हमारा फिर ऑन हो गया, तो थोड़ा सा क्रिस्टल को डिस्चार्ज होने दीजिए। देखिए इसी तरीके से होता था कि कभी बोर्ड ऑन हुआ और कभी नहीं हुआ। अभी देखिए बोर्ड एकदम चल रहा है, बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं है। अभी यहाँ पे ये जो पॉइंट है, यहाँ पे जो हमारा रजिस्टर था निकला हुआ, अभी लगाया नहीं है हमने, वो निकला हुआ ही है। अभी मैं लगा दूंगा अभी थोड़ी देर में। अभी ये देखिए ये हमारा कंडीशन आ गया बोर्ड का। अभी यहाँ पे जब मैंने इसको चेक किया कि यहाँ पे जो क्लॉक होता है, यहाँ पे जो क्लॉक होता है, ये क्लॉक जो है हमारा, ये क्लॉक जो है बोर्ड में नहीं बन रहा था। बोर्ड में क्या हो रहा था, क्लॉक नहीं बन रहा था। ये देखिए बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है, इसमें क्लॉक मिसिंग है। क्या है, क्लॉक मिसिंग। यानी डीएसओ से ही आपको ये चीज़ें कंफर्म पता चलता है। और यहाँ से देखेंगे क्लॉक हमारा जो है बोर्ड में नहीं बन रहा, ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आ रहा है, लेकिन वोल्टेज दिखा रहा है कि हाँ क्लॉक काम कर रहा है। क्योंकि आप इसे मल्टीमीटर से चेक करोगे तो मल्टीमीटर में आप देखते हो कि एक साइड हाई है दूसरी साइड लो है, तो आरटीसी सेक्शन को आप ओके मानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। क्योंकि ये चीज़ों को अगर आपको हंड्रेड परसेंट श्योर होना है कि ये सेक्शन ओके है या नहीं है, तो इसके लिए आपको डीएसओ का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि बगैर डीएसओ के ये चीज़ें कंफर्म आप नहीं कर पाएंगे। क्योंकि इस चीज़ों को कंफर्म करने के लिए आपको डीएसओ का होना ज़रूरी है आपके पास, तभी जा कर के आप हंड्रेड परसेंट श्योर होंगे कि आपका सेक्शन ये प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं कर रहा। अभी मैं इसी सेक्शन को ओके करूँगा और हमारा बोर्ड क्या हो जाएगा, रिपेयर हो जाएगा, क्योंकि मात्र इसमें एक रजिस्टर का ये फॉल्ट था। अभी ये रजिस्टर को मैं इसमें लगा दूंगा, ये प्रॉब्लम हमारा क्या हो जाएगा, रिजॉल्व हो जाएगा। तो इसमें अब क्या करना है कि मैंने फ़िलहाल जंपर कर रखा था, तो अभी मैं फ़िलहाल इसमें रजिस्टर को ही लगाऊंगा, क्योंकि ये रजिस्टर लगाने से ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि जंपर करेंगे तो कल को फिर ये दिक्कत आ सकती है, बोर्ड में नुकसान हो सकता है। कोई भी एक स्क्रैप बोर्ड लेंगे और उस स्क्रैप बोर्ड से जीरो ओम का रजिस्टर, ये हमारे पास स्क्रैप बोर्ड है, इसमें से जीरो ओम का एक रजिस्टर कोई भी देख करके लगा सकते हैं, या टेन एल वी आर, यानी आपको कुछ भी नहीं करना, एल वी आर रजिस्टर देख करके इसमें क्या कर देना है, लगा देना आपको। जैसे देखिए मैं आपको फाइंड करके दिखाता हूँ, और ये प्रॉब्लम अभी साथ के साथ अभी रिजॉल्व करेंगे हम लोग। और इसमें देखेंगे कि ज़्यादा कोई बड़ी फॉल्ट नहीं है, ये बिल्कुल छोटा सा फॉल्ट है।
मेन चीज़ ये होता है कि फॉल्ट आपको समझ में आ गया तो आसान है, नहीं तो ये फॉल्ट भी काफ़ी बड़ी फॉल्ट होती है जो काफ़ी सारे लोग कर नहीं पाते, क्योंकि कई जगह से ये बोर्ड रिजेक्ट हो करके हमारे पास आया है। तो 90% लोग क्या करते हैं कि पास में क्रिस्टल देखते हैं और क्रिस्टल को चेंज कर देते हैं, उसके पास रजिस्टर चेंज करते हैं, सोचते हैं टेन मेगा का है या किसी भी बोर्ड से निकालते हैं, सोचते हैं कि सबका तो एक सेक्शन का है तो सबका सेम ही होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप अगर ऐसा करते हैं तो कई बार आपसे भी ये गलती हो सकती है। तो प्लीज़ आप इस चीज़ों को अच्छी तरीके से देखें और उसके बाद ही चीज़ों को करें आप। तो फ़िलहाल मैं इसमें से क्या करता हूँ कि बूट के पास से रजिस्टर निकाल के लगा देता हूँ, क्योंकि बूट में हमेशा एल वी आर रजिस्टर ही लगा होता है, टू ओम का रजिस्टर है, तो मैं इसे लगाने वाला हूँ, ठीक है। और इसे मैं लगा दूंगा तो हम मेरा प्रॉब्लम क्या हो जाएगा, यहाँ से रिजॉल्व हो जाएगा ये। और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि फिर इसका कंडीशन में चेंजेस होता है या नहीं होता है, तो उस चीज़ों को देखेंगे। देखिए मैंने इस रजिस्टर को यहाँ से निकाल लिया है और ये रजिस्टर मैं अभी इस बोर्ड में क्या करने वाला हूँ, लगाने वाला हूँ, जो हमारा फॉल्टी बोर्ड है, ठीक है। और इस बोर्ड में मैं ये रजिस्टर लगाने वाला हूँ जो कि एल वी आर रजिस्टर है, और इस रजिस्टर को मैं इस जगह पे फिट करने वाला हूँ, क्योंकि ये रजिस्टर ही यहाँ का दिक्कत कर रहा था, क्योंकि टेन मेगा का रजिस्टर लगा हुआ था यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि बगैर स्मैटिक का आप करेंगे तो आपके माइंड में भी जाहिर सी बात है यही चीज़ें आएगा कि भाई यहाँ पे तो टेन मेगा का ही रजिस्टर लगेगा, क्रिस्टल से भी बीप कराएंगे तो ये पॉइंट बीप करेगा और इस तरीके से ये दिक्कतें आपको आएगी और आप इसे रिजॉल्व फिर नहीं कर पाएंगे और काफ़ी प्रॉब्लम आपको होगा इससे। अभी देखिए मैंने इस रजिस्टर को चेंज कर दिया है। अभी मैं इसको क्या करने वाला हूँ, सिंपल अब ये देखिए प्लग लगाऊंगा, बोर्ड अपने आप ही क्या हो जाएगा, यहाँ से ऑन हो गया, बोर्ड हमारा ऑन हो गया। अभी देखिए ऑन ऑफ स्विच का जो हमारा बटन है, और पहले मैं क्लॉक दिखा देता हूँ आपको कि अभी देखेंगे क्लॉक जो उस समय मिसिंग था, क्योंकि बोर्ड हमारा ऑन तो हो गया यहाँ पे। अभी देखिए मैं आपको क्लॉक दिखाता हूँ, ये देखिए अभी जो हमारे बोर्ड में क्लॉक पहले नहीं बन रहा था वो क्लॉक देखेंगे यहाँ पे तो आपको देखने को मिल जाएगा। ये देखिए क्लॉक का ये सिग्नल है हमारा। पहले क्या था, स्ट्रेट लाइन था इसमें, पहले क्या था इसमें स्ट्रेट लाइन था, लेकिन अभी क्या है इसमें क्लॉक प्रेजेंट है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं thirty two point seven six eight kilo hertz की फ्रिक्वेंसी मिल रहा हमें, और ये क्लॉक सिग्नल है जो कि ये हमारा आउटपुट सिग्नल है, ठीक है। और इनपुट सिग्नल मैं आपको दिखाता हूँ कि इनपुट और आउटपुट दोनों में क्या होगा कि एक साइड का इनपुट का है, ये देखिए ये आउटपुट रहा हमारा और ये हमारा इनपुट का है, ठीक है। तो इसमें ये सिग्नल क्या था, इसमें मिसिंग था। रीज़न क्या था कि मल्टीमीटर से चेक करते हैं तो ओके दिखाता है, लेकिन तब जा करके फिर मैंने इसको डीएसओ से चेक किया, डीएसओ जब चेक किया तो ये चीज़ें फॉल्ट मेरे को मिला और इस तरीके से हमारा ये फॉल्ट रिजॉल्व हो गया। अभी देखेंगे कि इसको मैं ऑन ऑफ स्विच के ज़रिए मैं इसको ऑफ करूँगा तो ऑन ऑफ स्विच के ज़रिए हमारा ये बोर्ड अभी ऑफ भी होगा। अभी देखिए मैं आपको जैसे दिखाया था कि ये आपका कितने नंबर पिन था, तो 44 नंबर पिन था। चलिए 44 नंबर पिन से मैं इसको ऑफ करता हूँ बोर्ड को 44 नंबर से। तो यहाँ पर देखेंगे कि 44 नंबर पिन पे जैसे ही मैं यहाँ पे टच करूँगा तो ये बोर्ड हमारा ऑफ हो जाएगा। देखिए बोर्ड हमारा ऑफ हो गया। अभी मैंने बोर्ड को यानी ऑफ कर दिया। अभी मैं फिर 44 नंबर पिन को टच करूँगा, ये बोर्ड हमारा ऑन हो जाएगा। यानी ऑन ऑफ स्विच के जरिए बोर्ड हमारा क्या हो गया, ऑन ऑफ होना स्टार्ट हो गया। तो बिल्कुल सिंपल फॉल्ट था और इसे रिजॉल्व नहीं करे, पता नहीं कि ये क्यों नहीं रिजॉल्व लोग कर पाए। तो मे भी हो सकता है कि उनके पास स्कीमेटिक अवेलेबल नहीं हो, क्योंकि एक जगह से जब दूसरी जगह बोर्ड रिपेयर होकर के जाता है तो कई सारी चीज़ें ऐसी होती है जब उसमें से कंपोनेंट कोई चेंज कर देता है और स्कीमेटिक नहीं होने की वजह से, तो जिस वजह से कई बार होता है कि कंपोनेंट दूसरा लगा देते हैं, जिस वजह से ये कन्फ्यूजन हो जाता है कि बोर्ड में किस तरीका का कंपोनेंट लगा हुआ था। तो जो पहले से चेंज हुआ रहता है तो जो लोग लगे होते हैं फिर उसी कंपोनेंट्स को चेक करते हैं, जितने वैल्यू का होता है उसी के अकॉर्डिंग काम करते हैं। अगर आपके पास स्कीमेटिक है या बोर्ड व्यू है तो उसके ज़रिए आप देखेंगे कि यहाँ पे क्रिस्टल में एक सीरीज़ में रजिस्टर लगा दिया, जो कि 90% बोर्ड में ऐसा नहीं होता है, लेकिन इस बोर्ड में ऐसा है, जो कि लेटेस्ट जो बोर्ड आ रहे हैं उसमें इस तरीके के सर्किट आपको देखने को मिल रहा है। तो आप भी इस फॉल्ट को रिजॉल्व कर सकते हैं। बिल्कुल छोटा सा फॉल्ट है और इसे आप, मुझे नहीं लगता कि कोई ज़्यादा दिक्कत है। कि यहाँ पर देखिए मैं एच डी एम आई केबल के ज़रिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मैं एक एच डी एम आई केबल लगाता हूँ इसी बोर्ड में और यहाँ से देख सकते हैं कि डिस्प्ले आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखेंगे कि एच डी एम आई हमने टू लगाया है यहाँ पे, ठीक है। अभी मैं यहाँ से देखिए बोर्ड को यहाँ पे ऑफ़ कर दिया और दोबारा से मैं यहाँ पे ऑन कर देता हूँ बोर्ड को। ये हमारा रैम लगा हुआ है और ये बोर्ड अभी यहाँ से देखेंगे आप तो ये मैं अब बोर्ड को क्या करने वाला हूँ, यहाँ से ट्रिगर करने वाला हूँ। अभी बोर्ड को यहाँ से ट्रिगर कर देता हूँ क्योंकि पहले ऑन ऑफ स्विच से नहीं हो रहा था, अभी हमारा ऑन ऑफ स्विच से बोर्ड ऑन हो रहा है, जो कि ये प्रॉब्लम था इस बोर्ड में क्योंकि स्विच से ऑन नहीं हो रहा था। क्रिस्टल को ऐसे प्रेस करके रखते थे तो डिस्प्ले आता था, अदरवाइज़ नहीं आता था। तो इस तरीके का फॉल्ट था। बाकी ये देखेंगे स्क्रीन में, ये देखिए ऊपर मैन्युफैक्चरिंग मोड एक्टिव आ गया यहाँ पे। और इस तरीके का जो था हमने इस बोर्ड को रिपेयर किया और यहाँ पर देखेंगे कि स्क्रीन कॉर्नर में एफ वन वगैरह ये सारा चीज़ का ऑप्शन आ रहा है। यानी ये बोर्ड हमारा क्या हो चुका प्रॉपर तरीके से, यानी रिपेयर भी हुआ और डिस्प्ले भी आ रहा है। और बेसिकली देखिए छोटा सा प्रॉब्लम रहता है और उसे आप सही तरीके से रिजॉल्व नहीं करते हैं तो इस चीज़ की प्रॉब्लम आपको देखने को मिलता है। जैसा कि हमने एक फॉल्ट को यहाँ पे रिपेयर किया है, अभी हमारे पास एक भी बोर्ड, एक बोर्ड और अभी मेरे पास ये पेंडिंग में है और इस बोर्ड में भी, इस बोर्ड में खैर तो नो डिस्प्ले का प्रॉब्लम है। तो फिलहाल इस बोर्ड के लिए मैं मिलूँगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.